हेलो दियर एस्पिरेंट्स आज हम पीजीटी इंग्लिश का जो स्लेबस है वो डिस्कस करेंगे यहां पर तू सेक्शन्स हैं सेक्शन वन लेंग्वेज्ज सेक्शन टू लिटरेचर सेक्शन वन लेंग्वेज्ज जिसमें अन्सीन पैसे जाती है जिसमें हमें एक पैरग्राफ दे दिया जाता है और पैरग्राफ में से आंसर चूज करके हमें लिखना होता है यानि कि टिक माग करना होता है अब्जेक्टिव टाइप हमारा पिपर आता है सेकिंड यूसेज, टेंस, स्पलिंग, पंक्टिशन, नरेशन, वोकब, एडियम, एंड फ्रेजेज यह पार्ट्स है ग्रैमर के जिनकी हमें प्रिपेर्शन करनी है सेक्शन टू में लिटरेचर है forms of literature and figures of speech जो बहुत ज़्यादा important है important तो सभी चीज़े हैं बट यह main है authors and works William Shakespeare तो यह सभी authors हैं जो हमें ready करने है next TZT English syllabus जिसके भी two sections है language and literature in language section हमें ready करना है unseen passes for comprehension B section में parts of speech, spelling, punctuation, vocab, trends, narration, preparation, uses, transformation and agreement okay section B literature की बात करें तो section B literature में number one forms of literature हमें ready करना है जिसमें सारी literature की forms आ जाती है authors, entire, work, Shakespeare, John Milton, William Wordsworth and John Galsworthy इसमें सिफ चार writer हैं यह four writers हमें ready करने हैं पाकि हम अपनी grammar पर भी focus करेंगे और daily basis पर grammar का एक topic हम यहाँ पर ready करेंगे तो आप channel पर बने रहेगे और new update पाने के लिए channel को subscribe कर देगा ट्यचल यहाँ और लिए भी beauty उढहे ह।